फ्रेंड्स लास्ट video मैं अपलोड कर रही थी कि आपकी feelings V S your partner की feelings लेकिन वो शूट करते करते I don't know why एकदम से फ़ोन स्टॉप हो गया एंड uh, जो थर्ड पाइल था जिन्होंने भी चूज़ किया था द एम्प्रेस उनके partner की feelings जो हैं उसकी रिकॉर्डिंग मैं प्रॉपरली नहीं कर पाई तो मैं आपको दोबारा से बता दूँ कि आपके जो partner हैं हो सकता है कि पहले आपने अपने रिश्ते के बारे में बहुत बार उन्हें बोला हो लेकिन उन्होंने ध्यान ना दिया हो। ठीक है? लेकिन अब जो मुझे feelings आ रही हैं, जो यहाँ पे दिख रहा है मुझे, कि अब जो है, जो कार्मिक थे उनके, जिनकी वजह से उन्होंने आपका प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करा था, अब वो उन कार्मिक के प्रपोजल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। Because अब उनको जिस तरह से आपकी स्पिरिचुअली अवेकनिंग हुई है, कहीं ना कहीं वो भी intuition उनकी भी intuition बढ़ रही है, उनका भी स्पिरिचुअल अटैचमेंट बढ़ रहा है। अब उन्हें पता चलेगा कि कार्मिक और आपके बीच में क्या डिफरेंस है। एंड उन्होंने वो कप अगर तब ऑफ़र नहीं करा था तो अब वो खुद आगे बढ़कर जो है आपको प्रपोज करेंगे, इस ऑफ़र को एक्सेप्ट करेंगे। एंड जो पुरानी ऑब्स्टेकल्स थे आप दोनों की लाइफ में, उससे वो बाहर निकलेंगे और आपको भी निकालेंगे। आपकी लाइफ में जो परेशानियाँ थी, उनके साथ एक टावर मोमेंट आएगा। That means वो परेशानियाँ जो हैं वो ख़त्म हो गई हैं because divine आपके साथ हैं एंजल्स आपके साथ हैं, यूनिवर्स आपके साथ है और उनके थ्रू आपका जो partner है वो आपकी तरफ सारी परेशानियों से ओवरकम होता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है कि वो आएगा, वो सबको रिजेक्ट करके अब आप ही को एक्सेप्ट करेगा because उसका फोकस जो है अब आपकी तरफ होना स्टार्ट हो गया है। वो आपको बहुत मिस कर रहा है, वो आपसे बहुत सारी बात करना चाहता है। अब उसको पता चल गया है कि जो कार्मिक उसकी लाइफ में आए थे वो बहुत ज़्यादा ऊपर से ब्राइट थे, लेकिन all that glitters is not gold, हर एक चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। उसको समझ में आ गया कि रियल जो love है, रियल जो फ्यूचर है, वो उसका आपके साथ है। एंड अब वो आपको जो है प्रपोज करना चाहता है, आपकी तरफ कॉन्फिडेंटली बढ़ना चाहता है, आपसे मैरिज करना चाहता है, रिकन्सिलेशन करना चाहता है, पुरानी चीज़ों को फेंक कर पुरानी जो ऑब्स्टेकल थे उनको रिमूव करके नई जर्नी की तरफ बढ़ना चाहता है। ठीक है, पुरानी कड़वाहट हो सकते हैं, कुछ आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, उनको रिमूव करके पॉजिटिवली आपकी तरफ बढ़ना चाहता है। एक टावर मोमेंट आया है उसकी लाइफ में, हो सकता है कि उसके कार्मिक ने उसको धोखा दे दिया हो या उसको इतना बड़ा उसका दिल टूट गया हो उसकी वजह से कि अब उसे रियलाइज़ हो गया है कि राइट क्या है और रॉन्ग क्या है।
एंड ये कहीं ना कहीं आपकी प्रेयर्स का ही रिज़ल्ट है कि आपने इतनी प्रेयर की उनके लिए कि वो वापस आ जाएं, वापस आ जाएं। फाइनली गॉड ने उनको लेसन दिया। Now he wants to come back in your life और she wants to come back in your life. Okay, तो फाइनली ये जो है आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपको प्रपोज करना चाहते हैं, आपके साथ डेट करना चाहते हैं, आपके साथ सेलिब्रेशन करना चाहते हैं। और अब ये पर्सन जो है सामने से बढ़कर आएंगे और अपने एफर्ट्स जुटाएंगे इस रिलेशनशिप में जो इन्होंने अब तक नहीं जुटाए। अब तक इन्होंने काफ़ी इग्नोर किया, लेकिन अब ये इग्नोर नहीं करेंगे, जो कि मुझे आगे की feelings इनके दिखाई दे रही हैं। हो सकता है कि ये चीज़ें जो हैं एक्शन में प्लेस एक्शन में कन्वर्ट होने में थोड़ा सा टाइम ले लें, because थोड़ा सा टाइम, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं, लेकिन मुझे लग रहा है कि मैक्सिमम वन ईयर तक आप लोगों की मैरिज भी हो जाएगी। यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग मुझे आ रही है। और जो प्रॉब्लम्स हैं वो तो ऑलरेडी ओवरकम होनी स्टार्ट हो जाएंगी, because आप तो पहले से राज़ी थे और अब ये भी राज़ी हो जाएंगे, तो मियाँ बीवी राज़ी, फिर क्या करेगा काजी। एंड आप लोगों का रीयूनियन काफ़ी जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, जिसके लिए आप वेट कर रहे थे, वो पॉसिबल हो जाएगा बहुत जल्दी। एंड यहाँ पे सोलमेट कनेक्शन हो सकता है, ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, तो आपका रीयूनियन बहुत दूर नहीं है, ठीक है। तो आप जो है वर्क करते रहिए। और हो सकता है आप में से कुछ लोग जो हैं ऑलरेडी मैरिड हों और प्रेग्नेंट हों और सेपरेशन फेज़ में हों, तो मुझे अब आगे की एनर्जी आ रही है कि आपका जो बेबी है वो आपके partner को भी दोबारा आपके लाइफ में वापस लेकर आएगा, ठीक है। Thank you so much for watching. If you like, don't forget to thumbs up and share this in your group, and please subscribe my channel and click the bell icon for watching more videos like this. And bell icon click करने के बाद आप कोई भी अपडेट, कोई भी न्यू video मिस नहीं कर पाओगे, because आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, ठीक है। एंड अगर आप लोगों को मोर क्लैरिटी चाहिए about your relationship, you can book your personal session. आज 50% डिस्काउंट पे है, वन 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 वन, ठीक है, इलेवन इलेवन रुपीज़ में आपकी जो है बुकिंग हो जाएगी पेड पर्सनल रीडिंग्स की। तो if you want book now, hurry up. Bye, have a lovely day and may God bless you everyone.